दोस्तों नमस्कार, मैं हूं दीपक हिमांशु और आप देख रहे हैं Teaching Wallah। आरक्षण को लेकर और निवास प्रमाण पत्र, जाति प्रमाण पत्र और यहां पर आय प्रमाण पत्र, नॉन क्रीमी लेयर को लेकर एक नई यहां पर जो है अपडेट आई है, जो मैं आप लोगों को यहां पर बताना चाहता हूं। और ये खास करके महिलाओं के लिए और विवाहित महिलाओं के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट अपडेट है, तो आप सब लोग इसको ध्यान से देखिएगा। तो यहां पर एक पूछा गया था समाहरणालय से, खास करके कैमूर भभुआ से में, कि अब विवाहित महिला का जाति, निवास एवं आय प्रमाण पत्र जो है उसके समय में मार्गदर्शन दिया जाए। तो वहां पर आपको यहां पर देख लीजिए क्या रिप्लाई आया है, क्या डिस्कस आया है, वो देख लीजिए, है ना। तो पूरी तरीके से ध्यान से देख लीजिए। विषय क्या है कि जो विवाहित महिला है उसका जाति, निवास एवं आय प्रमाण पत्र निर्गत करने हेतु मार्गदर्शन के उपलब्ध उपलक्ष्य में प्रसंग आपका पत्रांक 12 जून 2023 में जो आया था, तो 12 जून 2023 को ये पूछा गया था। तो उसका यहां पर आप देख लीजिए, ये जो रिप्लाई है ये किस दिन हुआ है, 17 जून 2023 को ये रिप्लाई हुआ है। पूरा डिटेल में यहां पे ध्यान से समझ लेंगे। बहुत विज्ञापन में कंफ्यूजन तो है ही, तो उसको क्लियर यहां पर देखिए किस प्रकार से किया गया है। जो निवास वाला पोर्शन है, जो बिहार का ऑथेंटिकेट रहता है, वो क्या है और क्यों है, और इसमें अदर स्टेट वाले का क्या सीन बन सकता है, वो सब भी यहां पर क्लियर हो जाएगा अभी आपको। उपयुक्त विषय के संबंध में कहना है कि ये सारा पत्रांक उतरांक दिनांक सब लिखा हुआ है ना। इसके आलोक में व्यक्ति विशेष की जाति का निर्धारण उसके पिता की जाति के आधार पर होता है। अतएव पहला यहां पर जाति की बात देख लीजिए। इसलिए राज्याधीन पदों एवं सेवाओं की नियुक्ति इत्यादि सबके लिए देखिए विवाहित महिलाओं का जाति प्रमाण पत्र तथा क्रीमी लेयर रहित प्रमाण पत्र। क्रीमी लेयर रहित प्रमाण पत्र किस बेसिस पे बनता है? जो निवास, आय और जाति पर आधारित है। ये सबके बारे में बोल दिया गया। पहला तो जाति प्रमाण पत्र, कास्ट सर्टिफिकेट। दूसरा क्रीमी लेयर रहित प्रमाण पत्र जो निवास, आय और जाति पर आधारित है। विवाहित महिला के पिता के स्थायी आवासीय अंचल कार्यालय स्तर से निर्गत होगा। अब इसमें कहां पर पति से भी होगा वो भी लिखा हुआ है, ठीक है। चूंकि आरक्षण की सुविधा बिहार के मूल निवासी को ही देय है, अतः इसका निर्धारण अभ्यर्थी जो खास करके विवाहित महिला सहित है उनके पिता के मूल निवास के आधार पर किया जाएगा। यह पहला पॉइंट क्लियर है। इसमें तीन चार पॉइंट है, ध्यान से देखिए। दूसरा पॉइंट क्या कहता है कि राज्य के, यह प्रावधान है कि राज्य के मूल निवासी ही जो है बिहार अधिनियम तीन उन्नीस सौ बिरानवे के अधीन राज्य में आरक्षण का लाभ प्राप्त कर सकते हैं। आरक्षण का लाभ किसको मिलेगा? जो बिहार के निवासी होंगे। राज्य के बाहर के निवासी इस अधिनियम के अधीन आरक्षण का लाभ हेतु दावा नहीं करेंगे। उक्त आलोक में विवाहित महिला या अभ्यर्थी का आय प्रमाण पत्र उनके पिता के स्थायी आवासीय अंचल कार्य स्तर से निर्गत होगा।
तो यहाँ पर खास करके आय प्रमाण पत्र पर बोला गया है। पिछला वाला पॉइंट किस पर था? जाति प्रमाण पत्र पर बोला गया था। तो यहाँ पर आय प्रमाण पत्र में भी यह क्लियर कर दिया कि जाति भी जो होगा आपका पिता के बेसिस पर ही होगा और आय भी जो होगा आपका वो यहाँ पर जो है पिता के बेसिस पर ही होगा। ध्यान से देख लीजिए, आय प्रमाण पत्र उनके पिता के अस्थायी आवासीय अंचल कार्यालय से निर्गत होगा। चूँकि आरक्षण की सुविधा बिहार के मूल निवासी को ही दे है, अतः इसका निर्धारण अभ्यर्थी विवाहित महिला सहित के पिता के मूल निवास के आधार पर किया जाएगा। ठीक है, तो ये दोनों क्लियर हो गया, जाति का और आय का। अब आता है कि जिनको सिर्फ और सिर्फ निवास की जरूरत है, निवास की जरूरत तो सबको है, तो उसके बारे में देखिए क्लियर लिखा हुआ है। राज्यधीन पदों एवं सेवाओं की नियुक्ति में आरक्षण के दावे हेतु ऐसी विवाहित महिलाएँ जिनके पिता बिहार राज्य के मूल निवासी हों तथा उनके द्वारा आरक्षण हेतु पति के आवास के आधार पर दावा किया गया हो, तो उनके द्वारा प्रस्तुत किए गए दावे को उनके पति के स्थायी आवासीय अंचल कार्यरत कार्यालय स्तर से निर्गत निवास प्रमाण पत्र के आधार पर लाभ दिया जा सकता है। यहाँ पर लेकिन एक कंडीशन लगा दिया कि आपके पिता बिहार के निवासी होने चाहिए अगर हैं, और आपको खाली आवास का जरूरत है तो आप पति के आवास के आधार पर आप ये अप्लाई कर सकते हैं। उसके बाद एक और पॉइंट यहाँ पे देख लीजिए कि राज्यधीन पदों एवं सेवाओं की नियुक्ति में आरक्षण के दावे हेतु यहाँ पर देखिए ऐसी विवाहित महिलाएँ जिनके पिता बिहार राज्य के मूल निवासी हो, उनके द्वारा प्रस्तुत किए गए दावे तो उनके पिता के स्थायी आवासीय अंचल कार्यालय स्तर से निर्गत निवास प्रमाण पत्र के आधार पर भी लाभ दिया जा सकता है। तो ये जो निवास प्रमाण पत्र की बात जो लास्ट में खास करके बोली गई है, है ना, पिता मूल निवासी हैं, बिहार के हैं, है ना, उनके द्वारा आरक्षण हेतु पति के आवास के आधार पर भी जो है दावा किया गया हो, तो उनके द्वारा प्रस्तुत किए गए दावे को उनके पति के स्थायी आवासीय अंचल कार्यालय स्तर से अगर कुछ निर्गत निवास प्रमाण पत्र है तो उसके आधार पर वो चीज दिया जा सकता है, और नहीं तो पिता के आधार पर भी दिया जा सकता है, बशर्ते कि उनके पिताजी बिहार के मूल निवासी हों। तो ये चार पॉइंट यहाँ पर जाति और आय और निवास के लिए अलग-अलग क्लियर किया गया है, है ना, जो आप देख सकते हैं यहाँ पर, है ना। नोडल पदाधिकारी, लोक सेवा का अधिकार सह जिला लोक शिकायत निवारण पदाधिकारी जो है कैमूर भभुआ, जो समाहरणालय से यहाँ पर यह खबर आई है। तो अब इसके बाद भी अगर आपको कोई भी आ, किसी चीज पे भी कंफ्यूजन है, डाउट है, तो आप पूछिए। विज्ञापन में कई सारी चीजें हैं जिस पर अभी भी कंफ्यूजन है, तो आप लोग फॉर्म भरने में, मैं बार बार बोल रहा हूं, पेमेंट में हड़बड़ी मत करिएगा, हर वीडियो में मैं बोल रहा हूं, है ना, और सब सारे वीडियोस ध्यान से देखिएगा और आगे के अपडेट के लिए बने रहिएगा। Thank you very much, bye bye, जय हिंद।